नमस्कार दोस्तों, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava. संडे के दिन शाम को पाँच बजे आपको एक प्रोग्राम मिलता है जिसका नाम है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन, यानी प्रमुख संगठन। और इस इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस को यहाँ पे कवर करते हैं। तो आज का जो विषय हमने लिया है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में, वो विषय है आपका DRDO. तो आज हम इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो विषय पढ़ने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है और भारत की, की आत्मनिर्भरता में अगर कोई संगठन की बात की जाए तो सबसे पहले जो बना वो DRDO ही बना। क्योंकि अगर हम इसरो को देखते हैं, आज दो ऐसे बड़े संस्थान हैं जो भारत में हमारा नाम काफ़ी आगे लेकर जा रहे हैं, एक DRDO है और दूसरा इसरो है। इसरो के फॉर्मेशन पे, इसरो पे वैसे मैं बात भी कर चुका हूँ। इसरो जो बना वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को बना, 1969 को बना। लेकिन आज हम जिस संगठन की बात कर रहे हैं ये 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को बन चुका है, जिसके वर्तमान में पैंसठ वर्ष हो चुके हैं। मतलब अभी इस वर्ष हमने पैंसठवां इसका वर्षगांठ भी मनाई थी 1 जनवरी के दिन, उसी के बारे में हम बात कर रहे थे। उसी के बारे में जो है ये, ये आयोजन जो है पैंसठवां आयोजन मनाया गया था। तो अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत, तो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन में हम अलग-अलग तरह की ऑर्गेनाइजेशंस को कवर करते हैं, चाहे उसका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्व हो या फिर राष्ट्रीय स्तर पर महत्व हो, इन दोनों ही तरह की घटनाओं को हम यहाँ पर कवर करते हैं। तो जैसा मैंने आपको पहले कई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस पढ़ाई हुई हैं, जिसमें नाइटो पढ़ाया हुआ है, इंटरपोल पढ़ाया हुआ है, आपको वर्ल्ड बैंक के बारे में पढ़ा है, आपने आईएमएफ के बारे में पढ़ा है, डब्ल्यूएमओ के बारे में पढ़ा है, ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस कवर की हुई हैं। इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उस प्लेलिस्ट पे जाएंगे आपको सारी ऑर्गेनाइजेशंस देखने मिल जाएंगी। लेकिन आ जाते हैं आज के ही विषय पर, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं DRDO, यानी defence research and development organisation. Defence का मतलब होता है आपका रक्षा, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज बताई जाती है किसी भी जगह पर research and development, जिसको आर एंड डी कहा जाता है। किसी भी देश के आगे जाने में इसकी बड़ी भूमिका होती है। अगर हम आज इजराइल जैसे देशों की भी बात करें कि वो इतने विकसित क्यों रहे, क्योंकि उन्होंने आर एंड डी पर बहुत अच्छे से काम किया हुआ है, research and development पर, यानी आपका अनुसंधान एवं विकास। और भारत ने भी ये कार्य कब से शुरू कर दिया था? 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन से शुरू कर दिया गया था। तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के समय ही इसको स्टार्ट किया गया था। आज इसके बारे में भी समीक्षा करेंगे कि भाई ये किस तरीके से काम करता है, और ऐसे कई जगहों पर आपने इसके उदाहरण देखे होंगे जो DRDO कर रहा है, और शायद आपको उसके बारे में नहीं पता होगा कि ये DRDO की देन है, लेकिन हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं सेशन। उससे पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत StudyIQ आपके लिए लेकर आया है P2I बैच में अभी बहुत धमाकेदार सेल, जिसमें आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं मनीष लाइव। अगर आप इस कोड को यूज़ करेंगे तो P2I बैच कोई भी अगर आप एनरोल करते हैं, चाहे वो इंग्लिश हो, इंग्लिश हो या हिंदी हो, आपको ये कोर्स अभी मिलने वाला है छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का। तो जाकर इसको आप एनरोल कर सकते हो। ये 15 अगस्त तक वैलिड है। इसमें मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आप ये 14 अगस्त तक ये जो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा आप ऑप्शनल बैचेस में भी इस इंडिपेंडेंस डे सेल जो है, आज़ादी का अमृत महोत्सव, इसका यूज़ कर सकते हैं। PSIR, sociology, geography, anthropology, public administration, history, mathematics, philosophy, Hindi साहित्य, ये सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट StudyIQ की ऐप पर अवेलेबल हैं। आप इसको एनरोल कर सकते हैं। इसका भी अभी खास प्राइस चल रहा है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे अगर आप कोड यूज़ करेंगे मनीष लाइव, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं 15 अगस्त तक। बहुत ही शानदार आपके पास अवसर है। दोनों ही जगह पर आप P2I बैच साथ साथ ऑप्शनल जो भी आपको लगता है वो आप ले सकते हैं। हिंदी साहित्य भी अवेलेबल है हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए, बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है। चलिए तो शुरू करते हैं। उससे पहले आपको बता ही दूं कि इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, तो इस टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। और भी कोई तरह के डाउट्स हैं तो आप मुझे मेल आईडी पर मेल कर सकते हैं। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पर आप मैसेज कर सकते हैं। एडमिशन रिलेटेड कोई इश्यूज हैं तो वो भी आप यहाँ पूछ सकते हैं, या फिर कोई एकेडमिक रिलेटेड डाउट्स हैं तो वो भी आप यहाँ पर ज़रूर पूछ सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। हमारा जो टॉपिक हमको जो आज पढ़ना है कि भाई DRDO, ये DRDO कैसे बना, कब बना, किस तरीके की इसकी पूरी जर्नी रही, यात्रा रही, उसको समझेंगे। तो भाई DRDO के बनने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका थी कि भाई भारत 1947 में आज़ाद हुआ था। किससे आज़ाद हुआ था? तो ब्रिटेन से आज़ाद हुआ था। ब्रिटेन का एक उपनिवेश हुआ करता था। उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच में युद्ध लड़े गए थे और ये युद्ध जो था दूसरा विश्व युद्ध कहलाता है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर कहलाता है। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ने ये तो बता दिया था कि भाई कोई भी देश जो है युद्ध में जा सकता है, और उस समय तो भारत की कोई इच्छा थी नहीं, क्योंकि हम तो ब्रिटेन के एक उपनिवेश थे, तो हमने प्रत्यक्ष तौर पे तो नहीं, अप्रत्यक्ष तौर पर युद्ध में भाग, भाग लिया था। कोई भी देश नहीं चाहता है कि युद्ध हो, लेकिन युद्ध होने की परिस्थिति में क्या हमारे पास वो तकनीक रहेगी, वो हमारे पास रिसर्च रहेगी, तो इसको ध्यान में रखा गया। आज़ादी के तुरंत बाद तो DRDO को नहीं ओपन किया गया था, लेकिन ये विचारधारा नेहरू जी के भी दिमाग में थी कि भाई भारत को अगर सक्षम बनाना है तो हमारे पास कोई ना कोई ऐसा संगठन होना चाहिए जो इस तरह की रूपरेखा को डिजाइन कर सके और हमें तकनीकी पक्ष में आगे ले जा सके। तो यही आ, सोच रहते हुए DRDO का गठन किया गया और ये जो गठन हुआ 1 जनवरी को हुआ उन्नीस सौ अट्ठावन में।
इस समय ये जब गठन किया गया था तब भारत में पहले आम चुनाव हो चुके थे। पहला आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। उस समय इसकी रूपरेखा बन रही थी लेकिन लागू नहीं हो पाया। जब दूसरा इलेक्शन नेहरू जी जीते 57 में, उसके बाद इसकी रूपरेखा बनी और 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को देश को एक सौगात मिली जिसको DRDO या defence research and development organisation कहा जाता है, यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। इसका जो मूल वाक्य है वो है बलस्य मूलम विज्ञानम, मतलब बल का जो मूल है वो विज्ञान है। ये सीधे सीधे संदेश दिया गया कि कोई भी शक्ति है, कोई भी पावर है, तो उसका जो मूल है, उसका जो बेसिक है, जो उसका मौलिक है, जो उसका फंडामेंटल है, वो है विज्ञानम। तो इस पर फोकस किया गया कि भाई विज्ञान पर अनुसंधान करके, विकास करके हम उन सारी ऊंचाइयों को छू सकते हैं जो अभी नहीं छू पाए। तो इसी के तहत DRDO का गठन हुआ। तो भाई DRDO के बारे में आप यही बताएंगे कि भाई DRDO की स्थापना कब हुई? 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई। अभी वर्तमान में 2023 चल रहा है, तो 1 जनवरी 2023 को हमने, मैंने आपको शुरुआत में भी बताया, इसके पैंसठवीं वर्षगांठ मनाई भारत ने, और 1 जनवरी को इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ अट्ठावन में। स्थापना के साथ इसमें तीन जो शाखाएं थी उनको साथ में लेकर बनाया गया था, जिसमें एक आता है अपना तकनीकी विकास प्रतिष्ठान टीडीई, दूसरा है आपका तकनीकी विकास एवं उत्पादन निदेशालय टीडीपी, और साथ-साथ इसके अंतर्गत भारतीय सेना के ये तीन ही जो ग्रुप थे इनको मिलाकर बनाया गया था, जिसमें आपका डीएसओ भी आ जाता है, डिफेंस साइंस ऑर्गेनाइजेशन, इसके अलावा डीडीडीपी, इसके अलावा टीडीई। ये तीनों ही ऐसे संस्थान थे जिनको मिलाकर क्या बनाया गया, DRDO बनाया गया। अब आप सोच रहे होंगे इसका मतलब क्या है, तो भाई क्या होता है कि भाई DRDO एक कोई कार्य नहीं कर रहा है, DRDO के पास बहुत सारे कार्य हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वैमानिकी, विमान से जुड़े हुए कई तरह के हमारे यहाँ आज हेलीकॉप्टर्स आ रहे हैं या लड़ाकू विमान आ रहे हैं, वो उनको DRDO डेवलप कर रहा है। ये आज से नहीं पहले से ही कर रहा है। इसके अलावा शस्त्र हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स हैं, लड़ाकू विमान हैं, ड्रोन्स हैं, ये सारे मिलकर काम करते हैं। तो बताया जाता है कि भाई DRDO में वर्तमान में अभी 50 प्रयोगशालाएं हैं, लेबोरेटरीज जो मिलकर काम कर रही हैं। तो जब इसको बनाया गया था तो तीन ऐसे जो मुख्य भाग थे उनको मिलाकर संयोजन किया गया और DRDO का गठन किया गया, जिसमें आपका तकनीकी विकास प्रतिष्ठान आ जाता है टीडीई, और दूसरा है आपका तकनीकी विकास और उत्पादन निदेशालय, और डीएसओ जो है आपका डिफेंस साइंस ऑर्गेनाइजेशन, विज्ञान संगठन को भी साथ में मिलाकर क्या बना, DRDO बनाया गया 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। ये याद रखेंगे। 50 से ज्यादा प्रयोगशालाएं हैं, कौन-कौन से क्षेत्रों में काम करती है, तो वैमानिकी, शस्त्र, इलेक्ट्रॉनिक्स, लड़ाकू वाहन, इंजीनियरिंग प्रणालियां, इंस्ट्रूमेंटेशन, मिसाइल्स, उन्नत कंप्यूटिंग, सिमुलेशंस, विशेष सामग्री, नौसेना प्रणाली, लाइफ साइंस प्रशिक्षण, सूचना प्रणाली और कृषि। मतलब बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं भारत के अंतर्गत जहां पर DRDO ने अपनी टेक्नोलॉजीज दी है। इवन कैंसर के लिए भी कई तरह की मेडिसिन जो है DRDO डेवलप कर रहा है। मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि बस हमारे रक्षा विभाग को ही ये सारी चीजें देता है, कई तरह के चिकित्सा के अंतर्गत भी नए नए innovation इसके द्वारा किए जा रहे हैं, कई तरह की नई तकनीक लाई जा रही है, चाहे वो वैमानिकी हो, एरोनॉटिक्स के अंतर्गत हो, इंस्ट्रूमेंटेशंस के अंतर्गत हो, सिमुलेशंस के अंतर्गत हो, आपकी मशीन कैसे चलती है, मशीन्स को कितना और अच्छा फ्रेंडली बनाया जाए, ऐसे बहुत सारे क्षेत्रों में DRDO अपनी भूमिका निभा रहा है। इसके अलावा आप लोगों ने आज की डेट में देखा होगा कि जो हर जगह जैसे रेलवेज में पहले एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ करता था कि जो टॉयलेट्स हुआ करते थे उनका वेस्ट स्टेशनों पर ही पड़ा रहता था। अगर आप लोगों ने गौर किया हो आज से 15-20 साल पहले तो ये बहुत ही ज़्यादा ऐसे इतनी गंदी हालत होती थी स्टेशंस की, वहां आप खड़े नहीं रह सकते हैं। लेकिन आज ये स्थिति आपको देखने नहीं मिलती होगी। आप कई रेलवे स्टेशंस पे गए होंगे, वहां पर किसी भी तरह की गंदगी आपको देखने नहीं मिलती। ये भी एक बहुत बड़ी सौगात जो है DRDO की तरफ से है, जो शायद काफी लोगों को नहीं भी पता होगा। इसके अलावा जो नॉर्थ हमारा इंडिया है, यानी हमारा हिमालय क्षेत्र, यहाँ पर एक बहुत बड़ी समस्या हुआ करती थी क्योंकि यहाँ तापमान काफी कम रहता है हिमालय के पास। तो भाई हिमालय वाले क्षेत्र में अगर देखा जाए तो जब तापमान कम रहता है तो जो गंदगी होती है शौच के माध्यम से या दूसरी गंदगियां होती थी वो नष्ट नहीं हो पाती थी, क्योंकि कम तापमान में अपघटन हो ही नहीं पाता है, डिकम्पोजिशन हो ही नहीं पाता है, क्योंकि बैक्टीरिया और फंगस काम ही नहीं कर पाते हैं। तो उस जगह पर DRDO ने क्या किया, ऐसे बायो टॉयलेट्स बनाए हैं हिमालय क्षेत्र में, जिसने वहां पर होने वाले ऐसे अपशिष्ट कचड़ों को भी खत्म करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है DRDO के द्वारा। इसके अलावा हमारी सीमा पर भी तैनात कई तरह की ये टेक्नोलॉजीज डेवलप करते रहते हैं, जिसमें अभी अगर हम बात करें DRDO के द्वारा बनाया गया ये द्रोण दक्ष बहुत ज्यादा फेमस है। तो हमारे रक्षा विभाग में, हमारे आम जीवन में भी, साथ साथ मेडिसिन के एस्पेक्ट में देखा जाए तो बहुत सारी जगह DRDO काम कर रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो रक्षा मंत्रालय की रक्षा अनुसंधान एवं विकास विंग के तहत ये काम करता है और इसका लक्ष्य है भारत को अत्याधुनिक रक्षा प्रौद्योगिकी, यानी अत्याधुनिक मतलब एडवांस जो टेक्नोलॉजीज है, defense technologies जैसी रशिया के पास हो, जैसी अमेरिका के पास हो, चीन के पास हो, उनसे हम कंपटीशन कर पाए, इस तरह से ये पूरा प्रयास करता रहता है। मतलब सीधा सीधे तौर पर भारत में स्वदेशी निर्माण हो, मेड इन इंडिया चीजें हो, आत्मनिर्भरता की ओर भारत बढ़े, स्वदेशी विकास में ये भूमिका निभाता है। इसके अलावा इसका एक प्रोग्राम था जिसको कहा गया था integrated guided missiles development programme. ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोग्राम था। बताया जाता है कि इसमें बहुत बड़ी भूमिका रही हमारे तत्कालीन राष्ट्रपति हुआ करते थे, जो भूतपूर्व राष्ट्रपति भी रहे हमारे, जिनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की, उन्होंने इस प्लान को संभाला, integrated guided missiles development programme, और इसके तहत बहुत सारी मिसाइल्स को भारत के अंतर्गत डेवलप किया गया, जिसमें अग्नि है, पृथ्वी है।
आपका, इसके अंतर्गत ही आपको आकाश नाम से भी मिलेगी, नाग नाम से भी मिलेगी। इसके अलावा तेजस की बात करें, पिनाका की बात करें, आकाश जैसे प्लेटफॉर्म और सामरिक प्रणालियों की खोज जो है ये DRDO के द्वारा की गई है और ये खोजें भारतीय सैन्य शक्ति को महत्वपूर्ण लाभ प्रदान करती है। भाई किसी भी देश की सेना अगर मजबूत होगी तो उसकी सीमाएं मजबूत होंगी और उस देश की आंतरिक सुरक्षा के साथ कोई भी समझौता नहीं करना पड़ेगा। जो भारत की सेना के लिए, मतलब चाहे हमारी एयरफोर्स हो, चाहे हमारी नेवी काम कर रही हो, चाहे हमारी आर्मी काम कर रही हो, सारे जगह पर DRDO उनके पीछे पूरे तरह से सहयोग प्रदान करती है। तो मतलब ये एक ऐसा क्षेत्र है जो हमारी रक्षा के लिए भी सहयोग प्रदान कर रहा है, उसको भी उन्नत तकनीकें दे रहा है लगातार। साथ साथ अगर एक और इसका एस्पेक्ट देखा जाए तो किसी भी राष्ट्र की अर्थव्यवस्था जो होती है वो एक चीज पर निर्भर करती है जिसको कहा जाता है चतुर्थ क्षेत्रक। भाई चतुर्थ क्षेत्रक का मतलब क्या होता है? तो भाई प्राथमिक हमारे सोसाइटी में वैसे तो आप किताबों में तीन क्षेत्रकों के बारे में बात करते हैं। एक होता है आपका प्राइमरी सेक्टर, यानी जिसको प्राथमिक क्षेत्रक कहा जाता है, द्वितीय क्षेत्रक और तृतीय क्षेत्रक, यहीं तक मोस्टली किताबें बात करती हैं। लेकिन किसी भी देश की उन्नति पर जाने के लिए चतुर्थ वर्ग का भी बहुत बड़ा रोल होता है। देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कौन कौन से ये वर्ग होते हैं। तो भाई प्राथमिक वर्ग में आ जाता है जो भी प्रकृति से आपको मिलता है, चाहे वो आप कृषि कर रहे हो, चाहे आप कहीं से खनिज का उत्पादन कर रहे हो, तो ये सारी चीजें प्राथमिक वर्ग हैं। जब इसका प्रसंस्करण होता है यानी उद्योग जब होते हैं तो उनको द्वितीयक वर्ग कहा जाता है कि इनको कुछ रॉ मटेरियल मिला और उस रॉ मटेरियल का प्रयोग करके इन्होंने कुछ वस्तुएं बना ली। जैसे प्रकृति से आपको लकड़ी मिली और लकड़ी से आपने कुर्सी बना ली, तो कुर्सी क्या हो गया, द्वितीय क्षेत्रक का एक प्रोडक्ट हुआ। तृतीय क्षेत्रक में सेवा क्षेत्र आ जाता है, जैसे इंटरनेट का उपयोग करना, इसके अलावा जो परिवहन है वो सारी चीजें इसके अंतर्गत आती हैं। लेकिन जो चतुर्थ वर्ग है इसको आर एन डी कहा जाता है, यानी research and development, यानी अनुसंधान एवं विकास। तो किसी भी देश के अंतर्गत अगर आर एन डी मजबूत होगा तो उसकी अर्थव्यवस्था मजबूत होगी ही होगी। कैसे होगी समझिए। जैसे कि अगर हम आज से 15-20 साल पहले देखें तो भारत में कई ऐसी चीजें थी, जैसे मोबाइल फोन का एग्जाम्पल बहुत अच्छा है। आप मोबाइल फोन को देखें तो पहले, आज से 15 साल पहले की चले जाते हैं हम, तो 15 साल पहले जो फोन हुआ करते थे उसमें इतने फीचर्स नहीं हुआ करते थे। अगर ब्लूटूथ भी होता था तो फोन काफी महँगा बिकता था और उसका प्राइस भी लगभग 15-20 हजार हुआ करता था, जो सारे लोग नहीं खरीद पाते थे। उसमें फीचर्स भी यही सारे होते थे। अब धीरे उस समय क्योंकि देखिए महँगाई भी लगातार बढ़ती रहती है, आय भी लगातार बढ़ती रहती है, तो 15-20 साल पहले का जो स्तर था जीवन का और आज के स्तर में फर्क आया है। तो उस समय 15-20 हजार एक बड़ा अमाउंट था। आज की डेट में हो सकता है आप लोगों को लगे कि बहुत ही कम अमाउंट में फोन मिल रहा है, आज तो हम सब खरीद सकते हैं। लेकिन आज से अगर हम 2000 की बात करें तेईस साल पहले की बात करें तो उस वर्ष में देखा जाए तो बीस हज़ार का फ़ोन खरीदना एक बहुत बड़ी बात होती थी, लेकिन एक क्षेत्र ने बहुत अच्छे से काम किया और इसने क्या किया कि भाई जो चीज़ पहले बीस हज़ार की बिक रही थी और जिसको दस लोग ही खरीद पाते थे, वो आज चीज़ आपको पाँच हज़ार में भी मिल जा रही है, जिसको आज सौ लोग खरीद पा रहे हैं। तो भाई यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखा जाए तो इससे फर्क क्या आया? इससे सीधे सीधे आया कि भाई पहले पांच हजार का फोन जो बीस हजार का फोन सिर्फ किस कितने लोगों के पास था, दस लोगों के पास था, तो आज पांच हजार का फोन सौ लोगों के पास है। तो भाई अर्थव्यवस्था में अगर हम ये अमाउंट देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको कि भाई सौ लोगों के पास पांच हजार खर्च किए हैं तो अर्थव्यवस्था में ज्यादा पैसा आ रहा है और यहां पर कम था। तो कोई भी देश के अंतर्गत जो research and development होता है, आर एंड डी होता है, वो अर्थव्यवस्था को भी मजबूत करता है। तो वैसे ही हमारा जो DRDO है ये हमारी अर्थव्यवस्था को भी मजबूत कर रहा है। आप सोचेंगे कि सर कैसे कर रहा है, तो भाई आज भारत कितनी सारी चीजें ऐसी हैं, जैसे आपने राफेल का नाम सुना है, आपने कई तरह के ऐसे एडवांस सिस्टम्स की, बोफोर्स मिसाइल्स की बात करें, ये सारी चीजें भारत कहाँ से लाया? बाहर से ही लाया। कहीं रूस से हमको सपोर्ट मिल रहा है, कहीं दूसरे देशों से मिल रहा है, तो हम उनको कोई ना कोई कीमत तो अदा करते हैं। लेकिन यही चीज भारत में बनने लगे, क्योंकि रक्षा में हमारा बहुत सारा बजट जाता है, उसके बावजूद भी बजट कम रह जाता है। तो ऐसी चीजों में अगर भारत खुद से research and development करेगा तो कहीं ना कहीं हम जो अर्थव्यवस्था पर जो दबाव डाल रहे हैं, और अगर भारत का पैसा दूसरी अर्थव्यवस्थाओं में जा रहा है तो वो हमारी जीडीपी में तो थोड़ी आया, हमने जीडीपी में उसको काउंट तो कर लिया, लेकिन वो हमारी नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय नहीं बन पाया, क्योंकि वो दूसरे देश की राष्ट्रीय आय बन गया। तो उसी जगह पर देखा जाए तो DRDO हमारी अर्थव्यवस्था में भी एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करने के लिए मदद कर रहा है। दूसरा, हमारी रक्षा के क्षेत्र में काम कर रहा है, हमारी आंतरिक सुरक्षा के क्षेत्र में काम कर रहा है, नई नई उन्नतियों की ओर, नई नई तकनीकों की तरफ भारत के नागरिकों को ले जाने में मदद कर रहा है, साथ साथ हमारे डिफेंस को भी मदद कर रहा है। तो इसके उद्देश्यों में हम यही बोल सकते हैं कि हमारी रक्षा सेवाओं के लिए अत्याधुनिक सेंसर, हथियार प्रणाली, प्लेटफॉर्म, संबद्ध उपकरणों के उत्पादन हेतु डिजाइन, विकास और विकास भी कर रहा है और नेतृत्व भी कर रहा है, लीडरशिप भी कर रहा है। युद्ध की प्रभावशीलता को अनुकूलित करने और सैनिकों को सुरक्षा बढ़ावा देने हेतु सेवाओं को तकनीकी समाधान भी प्रदान करने का काम किसका है, तो ये एक इस उद्देश्य में है। इसके अलावा जो बुनियादी ढांचा है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, और प्रतिबद्ध गुणवत्ता, जनशक्ति का विकास करना तथा एक मजबूत स्वदेशी प्रौद्योगिकी, मतलब इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी, यानी जो भारत में निर्मित प्रौद्योगिकी है, टेक्नोलॉजीज है, उनका आधार का निर्माण करना भी इसके कार्य हैं। इसके अलावा इसके जो विभिन्न कार्यक्रम हैं, जिसमें बहुत ज्यादा फेमस जो हुआ था एपीजे अब्दुल कलाम जी का integrated guided missiles development programme, जिसको कहा जाता है एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम, ये बहुत फेमस रहा। फिर मोबाइल ऑटोनोमस रोबोट सिस्टम, जिनमें कई तरह के रोबोट्स बनाना, जो कई तरह की माइंस होती हैं, कहीं जैसे पाकिस्तान की तरफ से या चीन की तरफ से, उनकी खोज करने में मदद करता है। इसके अलावा लद्दाख में सबसे ऊंचा स्थलीय केंद्र बनाने का भी श्रेय किसको जाता है, DRDO को जाता है। तो ये सारे काम जो है DRDO ने किए हुए हैं।
इसके अलावा अभी वर्तमान में इसके हेड कौन है, तो पहले आपको मिलेंगे कि सतीश रेड्डी हुआ करते थे, लेकिन अब जो वर्तमान में है वो व्यक्ति यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये कामत जी हैं, इनको बनाया गया है DRDO का चीफ। इसके अलावा एक क्वेश्चन है मेरा आप लोगों के लिए कि भाई अभी हाल ही में एक एक्सरसाइज हुई है 5 अगस्त के दिन, उसके बारे में आपको आंसर देना है कि किस जहाज ने रॉयल सऊदी नेवी के साथ पैसेक्स 2023 में भाग लिया था। आईएनएस कोलकाता, आईएनएस चेन्नई, आईएनएस दिल्ली और आईएनएस विक्रमादित्य। इसका सही आंसर कहाँ मिलेगा तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको आसानी से मिल जाएगा, लेकिन आप कमेंट सेक्शन में भी जल्दी से दीजिएगा। इसके अलावा आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मौका है, आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत UPSC पर आईएएस लाइव कोर्स जो है P2I बैच, वो हिंदी माध्यम, इंग्लिश माध्यम और आपका हिंदी माध्यम के लिए अवेलेबल है 26,999 में। मेरा आपको कोड यूज़ करना है मनीष लाइव। 14 अगस्त से क्लासेस शुरू हो रही हैं, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा ऑप्शनल का भी ऑप्शन है आपके पास 12,999, इसमें भी कोड आप मनीष लाइव यूज़ करेंगे तो सारे ऑप्शन हैं, आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं। इसके अलावा कोई भी तरह के डाउट्स आते हैं तो इन सारे सोशल मीडिया हैंडल पर आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, यहाँ से आपको लेक्चर की पीडीएफ और क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट संडे एक नई ऑर्गेनाइजेशन के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखिए, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.